नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं नीरज कुमार कैथल और आप देख रहे हैं education experience expo YouTube channel. Nursing exams की प्रिपरेशन कर रहे सभी स्टूडेंट्स के लिए आज हम लेकर आए हैं एक और important video, types of play. इस वीडियो में हम सिर्फ उन्हीं पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। Let's begin our today's video. Play का मतलब है खेलना। Play is a part of childhood that is necessary for development of normal personality and social, physical, emotional, moral and intellectual skills. किसी भी बच्चे के जीवन में उसकी personality, social, physical, emotional, moral और इंटेलेक्चुअल स्किल्स के कंप्लीट डेवलपमेंट के लिए Play यानी खेलना बहुत ही आवश्यक है। सिंपल भाषा में कहें तो बच्चे के संपूर्ण विकास के लिए, शारीरिक और मानसिक संपूर्ण विकास के लिए Play बहुत ही आवश्यक है, खेलना बहुत ही आवश्यक है। अब इस टॉपिक के उस पार्ट की बात करते हैं जहां से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है कि इन्फेंसी के दौरान किस प्रकार का Play होता है, तो आपको बताना है सॉलिटरी Play, जिसे ऑनलुकर, सोशल, अफेक्टिव Play के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार के Play में बच्चा अकेले ही खेलता है। सेकंड आता है टॉडलर एज में कौन सा Play होता है। टॉडलर एज ग्रुप का मतलब है एक से तीन वर्ष की उम्र के दौरान। इस दौरान बच्चों को पैरेलल Play या थेराप्यूटिक Play करवाया जाता है। अब बात करते हैं प्री स्कूल एज की। प्री स्कूल एज का मतलब है तीन से छः वर्ष के बीच के बच्चे। इन बच्चों को एसोसिएटिव एंड कोऑपरेटिव Play दिया जाता है खेलने के लिए। इससे बच्चों में कोऑपरेशन और यूनिटी की भावना बढ़ती है। उसके बाद आता है school age. School age childrens में गर्ल्स छः से दस साल के बीच व बॉयज़ छः से बारह साल के बीच को इंक्लूड करते हैं। इस उम्र के बच्चों को competitive play with rules and rituals खेलने को दिया जाता है। इस एज के बच्चों में कंपटीशन की भावना को डेवलप करने के लिए with rules and rituals good competition की भावना को डेवलप करने के हिसाब से दिया जाता है।
फिर आता है एडोलेसेंस एज। एडोलेसेंस एज में games and athletics with strict rules, इसमें सभी खेलों को, एथलेटिक्स को इंक्लूड किया जाता है, जिसमें नियमों का सख्ती से पा-, पालन करना होता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। इन पांचों पॉइंट्स को आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, यहाँ से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप चाहें तो इस स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। Thank you so much for watching this complete video. Keep supporting, keep participating. All the best.